ननार खेरो में बदमाशों ने बंदूप की दमपर दिया दकैती को अंजाम, नगदी व जेबरात लुटे थाना गुरसराय के आने वाले ग्राम ननार खेरो यांश कुमार जैन घर आज 18 व उन्नीस मार्च की दिर्म्यानी राथ 2 बजे बजे पंद्र से 20 बदमाशों ने असलहा के दमपर परिवार की सभी लोगों वो बंधक बना के लाथी डंडो एवं धारदार हत्यारों से पार किया जिससे परिवार लहुलुहान हो गया एव लाखों रुपे नक्त एवं जेवरात ले गए एव महिलाओं के नाक कान वपैरों से बिछिया पायल उतार ले गए सारे परिवार को बंधक बना कर एक से देव घंटे तक मार्पीट की सर में कटे की बट से प्रहार किया एवं सभी लोगों के मुबाइल ले गए परिवार के सभी लोगों से रिपोर्ट ना करने के लिए कहा अगर रिपोर्ट की तो जान से मारने की धमकी देते हुए चले डकैतों के भाग जाने पर परिवार जनों के शोर मचाने पर गाववाले एकत्रित हुए बगराम प्रधान द्वारा प्रशासन को सूचना दी गई मोके पर पहुंचे थाना अध्यक्ष गुरुसराण पायन त्रिपाथी ने घटना स्थलका जाय जालिया वजले के कप्तान को सूचित किया गुरुसराण से सुमित सोनी की रिपोर्ट कितेने लोग ते गए लोग करें तो युटिर क्या होगे आपके साइब आट दस लोग आएधे अंदार रहते पंदार नेचा एठाट गार जाना थे अधे अर जोग ए और उनने पूचाय कहां पर आगे अधार के अगलों तो आपके तुम्हारी रिपोर्त किये ए इसलिग कि आप लोगों के साथ मारपीट की क्या क्या सामान ले गए पांच लाक रुपे और कुछ ले गए और सोना चानी जोजी बैट जितना था सब ले गए आप के साथ भी यह मारपीट हुए परस तुमारा साला चुविए और साला इस्तिजा सो रहा था है तो ले चुनाव प्राइब को लोगों का नाम भी लिए उन्यागा कि इसे खतंबाए कानपुर में है यहाँ हर चीज बताई उन्यागा क्या पैचाना आप लोग और उनकी आवास से पैचान में नहीं आएंगी आवास से पैचान में सबा जाए जाने अजिए फटी गाने जखती यह बादा अब हाग साथ साथ उपला साथ शला साथ भागा इस अजिए आपको चात इमार पीट किये आपको शात में है अजिए हैं इस पक्त जिले में यह बता गल लिए दिए एच्छान पुटसराय और गरोटा का बीच में बाडर में एक गाउ है केरो इस केरो गाउं का बीच में एक जो मकान है जिसके सामले में खड़ा हूं और मकान के साथा हूआ ये किराना का दुखान भी है इस मकान में अरली मॉर्णिंग डाई बजए लगबग कुछ बदमाश लोग उसे और मकान मालिक और उनका बेटा को गायल कर दिया है और घर से कुछ पैसा और जेवरात लेके चले गए हैं परिवार लोगों से अभी बाचित हो गई है और तेरीर कादर पर तत्काल उमकादमा पंदिकर कर आवशे करवे की जारी है अभी इस गटना कुलासा करने के लिए चार अलग टीम गटन किया गया है एस पी सिटी का नेतरतों में दो अलग सीवोस और उनका अलग टीम काम कर रही है इस कटमा जल्दी कुलासा करेंगे